हम सभी लोग जो है पिछली कक्षा में देख रहे थे, पिछली क्लास में हमने देखा जो है ड्रिल की ग्राइंडिंग, ड्रिल की ग्राइंडिंग हमें किस प्रकार से करनी है और हमने देखा था क्या कहते हैं ड्रिल पकड़ने के साधन। यहाँ तक हमने लोगों ने देखा था, पिछली क्लास में इतना हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया था कि ग्राइंडिंग हमें कैसे करना है, ग्राइंडिंग व्हील में क्या क्या ध्यान रखना है। पहले हमें क्या करना है, ग्राइंडिंग व्हील को चेक करना है, आंखों पर चश्मे का प्रयोग करना है, एंगल एंगल को सही मापते हुए कटिंग एज या लिप्स लिप को फेस के समान समानांतर और साइड में लंब रूप में पकड़ना है। जो है हमें साइड में लंब रूप में पकड़ना है। ड्रिल को हल्के से व्हील के संपर्क में लाइए और उसी से समय धीरे धीरे हल्के घुमावदार मोशन या स्ट्रोक के साथ ऊपर की ओर और लाएं। कटिंग एज के शार्प हो जाने व सही सही लिए क्लियरेंस प्राप्त हो जाने तक इस कार्यक्रिया को दोहराते रहें। इस यहाँ तक जो है हम लोगों ने पीछे क्लास में डिस्कशन करनी है। अगर आज हम लोग बात करेंगे ड्रिल के पॉइंट को ग्राइंड करते समय निम्नलिखित संकेतों का ध्यान रखना चाहिए। हमें जो ड्रिल के पॉइंट, जो हमारे ये ड्रिल के पॉइंट होता है, इसको हम जब ग्राइंड करते करते हैं तो हमें इसमें कौन-कौन से बातों का ध्यान में रखना है, इस पर आज हम लोग जो है चर्चा करेंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो हम बात करते हैं जो कटिंग एज की, जो कटिंग एज होते हैं, कटिंग एज की हम लोग बात करते हैं। दोनों लिप्स की लंबाई बराबर होनी, जो जो ड्रिल का पॉइंट होता है, ये हमारा ड्रिल है, इसमें दो लिप्स होते हैं, इस तरीके से इसमें दो लिप्स होते हैं। इसमें बोल क्या रहा है, दोनों लिप्स की लंबाई बराबर हो। ये दोनों जो लिप्स होती है, यहाँ से ये कटिंग एज जो यहाँ तक रहेगा, इसकी दोनों लिप्स जो है हमारी बराबर होनी चाहिए। यदि लिप्स की लंबाई को असमान ग्राइंड किया जाए तो ड्रिल किया हुआ होल ड्रिल के साइज से बड़ा बने। अगर जो है ये हमारा जो लिप्स रहता है, ये हमारा जो है असमान ग्राइंड रहेगा, एक समान नहीं रहेगा। इसमें क्या होगा कि हमारा जो ड्रिल का साइज है वह जो है बड़ा बनेगा और ड्रिल शीघ्र ही ब्लंट हो जाएगी और क्या कहते हैं हमारा जो है ड्रिल जो है जल्दी खराब हो जाएगा, फिर वह कार्य नहीं करेगा। दोनों लिप्स लिप्स के कोण अक्ष के साथ बराबर होने चाहिए। जो दोनों लिप्स होते हैं, ये हमारे दोनों लिप्स होते हैं, इस प्रकार से हमारा जो ड्रिल होता है इसमें फ्लूट्स कटे रहते हैं, इसमें दो लिप्स रहती है, ये दोनों लिप्स हमारे क्या होने चाहिए, कोण का कोण अक्ष के जो है बराबर होना है। यदि ये कोण असमान ग्राइंड किए जाते हैं तो ड्रिल किया हुआ होल ड्रिल के साइज से जो है बड़ा बनेगा। ये इसका मेन उद्देश्य क्या होना चाहिए, जो कटिंग एज होती है, ये हमारा जो ड्रिल का पॉइंट जो कटिंग एज होता है, लिप्स जो होती है, यह हमारी क्या होती है, एक समान होनी चाहिए। अगर ये हमारा एक समान नहीं रहेगा तो ये हमारा जो है ड्रिल का ड्रिल जो है जल्दी ख़राब हो जाएगा और कार्य करना बंद कर देगा।
आगे बात करते हैं लिप क्लियरेंस की। लिप क्लियरेंस क्या होता है? जो हमारा लिप क्लियरेंस होता है यह दोनों लिप्स के बराबर स्लीव करना रिवील करना चाहिए। दो दोनों स्लीव लिप्स जो होते हैं दोनों के बराबर जो है रिलीव करना चाहिए। प्रायः इसे 12 डिग्री से 15 डिग्री तक रखा जाए। जो लिप क्लियरेंस होता है, जो ड्रिल का लिप क्लियरेंस होता है, इसके क्या कहते हैं 12 डिग्री से 15 डिग्री तक रखा जाता है। यदि लिप क्लियरेंस एंगल को बहुत कम ग्राइंड किया जाता है तो कटिंग एज बहुत कमज़ोर हो जाती है। जो ये हमारा क्या कहते हैं लिप्स क्लियरेंस एंगल दिया गया है, इस क्लियरेंस से कम ग्राइंड किया जाएगा, इससे क्या होगा, जो हमारा कटिंग एज है यह जो है कमज़ोर पड़ेगा और जो है ड्रिल हमारा जो है जल्दी ख़राब हो जाएगा। अब बात करते हैं डेड सेंटर की। डेड सेंटर क्या होता है? इसे ड्रिल अक्ष के बिल्कुल सेंटर में होना चाहिए। ड्रिल जो ड्रिल होता है डेड सेंटर होता है, यह क्या होना चाहिए, ड्रिल अक्ष के बिल्कुल पास में होना चाहिए। अधिक समय तक प्रयोग करने के बाद ड्रिल की लंबाई में छोटा, ड्रिल की लंबाई जो है छोटी हो जाती है। जो अधिक समय तक अगर हम ड्रिल को प्रयोग करेंगे तो उसकी जो है लंबाई हमारी क्या हो जाती है, छोटी हो जाती है। तो इससे चीजल एज अधिक चौड़ा हो जाता है। जो चीजल कटिंग एज होता है यह का क्या करते हैं हमारा जो है अधिक चौड़ा हो जाता है, जिससे जाब में प्रवेश कराने के लिए अधिक प्रेशर लगाने की आवश्यकता होती है। जब हमारा कटिंग एज ज़्यादा हो जाए, मोटा हो जाएगा, इससे क्या है, जब हम ड्रिल को बार बार ग्राइंड करेंगे तो यह क्या होगा, हमारा ड्रिल छोटा हो जाएगा और छोटा होने पर जो है इसका जो कटिंग एज होता है यह क्या कहते हैं अधिक चौड़ा हो जाएगा, जिससे क्या कहते हैं ड्रिल कराने से जब ड्रिल हम करेंगे तो इसमें जो है अधिक प्रेशर लगाने पर, दाब लगाने पर ही ड्रिल होगा। इसीलिए कटिंग एज पर दोनों फेसों की ग्राइंडिंग करके वेब थिनिंग कर लेना चाहिए। वेब थिनिंग बोले तो जब हम ड्रिल, ड्रिल को ग्राइंड कर लेंगे तो इसकी क्या कहते हैं हमारा जो ग्राइंडिंग कटिंग एंगल है उसको जो है हम अच्छी तरीके से चेक कर लेंगे कि हमारा ग्राइंडिंग जो है सही कट, ड्रिल जो है सही ग्राइंड हुआ है या नहीं ग्राइंड हुआ है। अब हम लोग बात करते हैं ड्रिल ग्राइंडिंग के कुछ सामान्य दोष, some common faults in faults in drill grinding. Drill की ग्राइंड करते समय जो कुछ सामान्य दोष हैं उनसे क्या प्रभाव पड़ता है, हम लोग बात करते हैं। एक साइड है हमारा जो है ग्राइंडिंग दोष, एक समय प्रभाव। पॉइंट में बात करते हैं ग्राइंडिंग, जो ग्राइंडिंग के दोष हैं वो क्या, ड्रिल के अक्ष के दोनों ओर कटिंग एंगल असमान होना चाहिए। कटिंग एंगल असमान होना चाहिए, क्या होता है प्रभाव क्या पड़ेगा इसे, ड्रिल के साइज की अपेक्षा होल जो है बड़ा बने। अगर जो है हमारा कटिंग एंगल जो है एक समान रहेगा, एक समान नहीं रहेगा, ड्रिल के जो कटिंग एंगल होते हैं, लिप्स होते हैं, वो जब हमारे एक समान नहीं रहेंगे तो इससे क्या होगा कि हमारा जो है प्रभाव क्या पड़ेगा, इससे जो है हमारा ड्रिल जो है बड़ा बनेगा।
पॉइंट नंबर दो की बात करते हैं, दोनों कटिंग लिप्स की लंबाई असमान होना, असमान होना तो इससे क्या प्रभाव पड़ेगा, ड्रिल के साइज की अपेक्षा होल बड़ा बनेगा। इसके भी क्या कहते हैं, अगर लिप्स जो है हमारा बराबर नहीं रहेगा तो इससे भी क्या होगा, हमारा जो ड्रिल का साइज होगा यह जो है होल जो है अपेक्षा जो है बड़ा बनेगा। लिप क्लियरेंस एंगल नहीं या कम होना चाहिए। ड्रिल अगर लिप्स क्लियरेंस एंगल जो है बारह डिग्री से कम या नहीं होगा तो यह क्या करेगा, ड्रिल आसानी से कटिंग नहीं करेगा। जब लिप क्लियरेंस अगर हमारे ड्रिल का नहीं सही रहेगा तो यह क्या करेगा, कटिंग करना जो है कार्य कायदे से नहीं करेगा। पॉइंट नंबर फोर की बात करते हैं, लिप क्लियरेंस एंगल बहुत अधिक होना। अगर हमारा क्लियरेंस एंगल जो है अधिक रहेगा तो इससे क्या प्रभाव पड़ेगा, ड्रिल के कटिंग एज कमज़ोर हो जाएगा। अगर क्लियरेंस एंगल जो है बारह डिग्री से पंद्रह डिग्री से अधिक होगा तो इससे जो है हमारा जो है कटिंग एज, एज जो है कमज़ोर हो जाएगा। पॉइंट नंबर फाइव, फाइव की बात करते हैं, डेड सेंटर अधिक मोटा होना चाहिए। अगर डेड सेंटर हमारा जो है अधिक मोटा होगा तो क्या होगा, ड्रिल के जाम में प्रवेश नहीं करेगा। ड्रिल जो है जाम में जो है हमारा प्रवेश नहीं करेगा। जो डेड सेंटर होता है अगर ये अधिक मोटा हो जाएगा तो हमारा ड्रिल जो है जाम में प्रवेश नहीं करतेगा। अब हम लोग बात करते हैं कटिंग स्पीड। कटिंग स्पीड किस मटेरियल के लिए कितनी कटिंग स्पीड रखी जाती है, उसके बाद ये चार्ट में दिखाया गया फीट के लिए कितनी फीट कितना रखनी है। अगर हम देखिए बात करते हैं हाई स्पीड स्टील द्वारा ड्रिल द्वारा ड्रिल किए जाने वाले मटेरियल, जो हाई स्पीड स्टील की जो है मटेरियल होते हैं उसमें जो है ड्रिलिंग करने के लिए जो है उसमें कटिंग स्पीड कितनी रखनी है मीटर प्रति मिनट में। एल्यूमिनियम के अगर हम ग्राइंडिंग एल्यूमिनियम के एल्यूमिनियम पर अगर हम ड्रिलिंग करेंगे तो इसके लिए कटिंग स्पीड जो है हमारा सत्तर से सौ मीटर प्रति मिनट जो है रखी जाएगी। अगर ब्रास पर हम ड्रिलिंग करेंगे तो यह हमारी पैंतीस से पचास जो है मीटर प्रति मिनट कटिंग स्पीड रखी जाए। ब्रांज या फास्फर पर अगर हम ड्रिलिंग करेंगे तो इसके लिए हमारा जो है बीस से पैंतीस मीटर प्रति मिनट जो है स्पीड रखी जाएगी। अगर हम कास्ट आयरन या ग्रे पे ड्रिलिंग करेंगे, कास्ट आयरन या ग्रे पर जब हम ड्रिलिंग करेंगे तो इसके लिए हमारी जो है पच्चीस से चालीस मीटर प्रति मिनट जो है कटिंग स्पीड रखी जाएगी। अगर कॉपर पर जब करेंगे तो यह पैंतीस से पैंतालीस तक रखी जाएगी। माइल्ड स्टील के लिए जो है बीस से तीस मीटर प्रति मिनट जो है रखी जाएगी। और एलाई स्टील की बात करते हैं तो यह पाँच से आठ जो है मीटर प्रति मिनट रखी जाएगी। अब हम फीड की बात करते हैं। अगर फीड में बात करते हैं हाई स्पीड स्टील ड्रिल का व्यास अगर इतने मिलीमीटर का व्यास रहेगा वन पॉइंट 1.0 से 2.5 मिलीमीटर का अगर हमारे ड्रिल का व्यास है तो उसके लिए फीड की दर मीटर प्रति चक्कर में कितनी रखेगी, 0.04 से 0.060 मीटर प्रति चक्कर जो है रखी जाएगी। अगर जो है ड्रिल का जो है व्यास जो है 2.6 से 4.5 तक है तो हमारा कट फीड की दर कितनी होगी, 0.050 से 0.100 तक मीटर प्रति चक्कर होगी। अगर क्या कहते हैं हमारे ड्रिल का व्यास 4.6 से 6.0 है तो कटिंग स्पीड की दर कितनी होगी, 0.075 से 0.15 तक रखी जाएगी। अगर ड्रिल का व्यास हमारा जो है 6.1 से 9.0 तक है तो हमारी कट फीड की दर कितनी होगी, वन पॉइंट पॉइंट वन से पॉइंट टू तक जो है फीड की दर रहेगी मीटर प्रति चक्कर में। अगर ड्रिल का व्यास हमारा 9.1 से 12.0 तक है तो हमारा फीड फीड की दर कितनी होगी, पॉइंट वन फाइव से पॉइंट टू फाइव तक मीटर प्रति चक्कर में जो है होगी। अगर ड्रिल का व्यास हमारा 12.1 से 15.1 तक है तो हमारे फीड की दर कितनी होगी, पॉइंट टू से पॉइंट थ्री तक होगी। अगर हमारे ड्रिल का व्यास 15.1 से 18.0 तक है तो हमारा कटिंग फीड फीड की दर कितनी होगी, 0.23 से 0.33। अगर फिर कटिंग अगर ड्रिल का व्यास हमारा 18.1 से टू ट्वेंटी वन पॉइंट जीरो है तो हमारा फीड की दर कितनी होगी, पॉइंट टू सिक्स से पॉइंट थ्री सिक्स तक। अगर हमारी फीड ड्रिल का व्यास 21.1 से 22 पॉइंट तक जीरो तक है तो हमारे फीड की दर क्या होगी, पॉइंट टू एट से पॉइंट थ्री एट तक इतनी जो है हमारी फीड की दर रखी जाएगी। अब हम लोग बात करते हैं अब हम बात करते हैं जो ड्रिल की कटिंग स्पीड और फीड। ड्रिल की कटिंग और कटिंग स्पीड और फीड क्या होती है। ड्रिल की कटिंग स्पीड ड्रिल की परिधि पर पॉइंट की स्पीड होती है। जो कटिंग स्पीड होती है, जो ड्रिल की हमारी कटिंग स्पीड होती है क्या होती है, ड्रिल की कटिंग स्पीड ड्रिल की परिधि पर पॉइंट की स्पीड होती है। जो ड्रिल की परिधि होती है उसकी पॉइंट पर जो है स्पीड होती है जो मीटर प्रति मिनट में मापी जाती है। जो ड्रिल की कटिंग स्पीड होती है किसमें मापी जाती है, मीटर प्रति मिनट में मापी जाती है। कटिंग स्पीड ड्रिल के कटिंग स्पीड ड्रिल करने वाली धातु और ड्रिल की धातु पर निर्भर करती है। यह क्या करती है, जो कटिंग स्पीड होती है हमारी क्या इस पर निर्भर करती है। ड्रिल की धातु या ड्रिल की धातु या ड्रिल की धातु पर जो है निर्भर करती है। प्रत्येक चक्कर में ड्रिल धातु पर जितनी दूरी तक प्रवेश करता है वह ड्रिल की वह ड्रिल की फीड कहलाती है। जो जितने चक्कर में फीड की स्पीड क्या होती है, पॉइंट की जो ड्रिल का परिधि या पॉइंट होता है उस पर जो है हमारी क्या कहते हैं स्पीड, कटिंग स्पीड जो है निर्भर करती है। क्या कहते हैं मीटर प्रति मिनट में व्यक्त करते हैं। जो क्या कहते हैं फीड क्या होती है हमारी, क्या कहते हैं जो कटिंग स्पीड ड्रिल धातु में जितनी दूरी तक एक चक्कर में ड्रिल जितनी ड्रिल जो है जित धातु में जितनी दूरी तक प्रवेश करेगा वो उसकी क्या कहलाएगी, हमारी फीड कहलाएगी। हम लोग देखते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। जो है डाया 10 मिलीमीटर का होल ड्रिल करने के लिए ड्रिल के आरपीएम ज्ञात करें यदि कटिंग स्पीड 3 मीटर प्रति मिनट हो। हमारा इसमें जो है कटिंग स्पीड कितना दिया गया है, 3 मीटर प्रति मिनट दिया गया है और आया और हमारा डाया कितना दिया गया है, 10 मिलीमीटर जो है हमारा डाया दिया गया है। तो हमें क्या करना है, आरपीएम की गणना करनी। डाया डी बराबर कितना दिया गया है, 10 मिलीमीटर। आरपीएम हमारा क्या कर रहा है, आरपीएम जो है हमारा पूछ रहा है। और हमारा क्या कटिंग स्पीड कितना दिया गया है, कटिंग स्पीड सी एस बराबर कितना दिया गया है, 3 मीटर प्रति मिनट जो है हमारा कटिंग स्पीड दिया गया है। तो हमारे आरपीएम का फार्मूला का क्या होता है, आरपीएम, आरपीएम बराबर फार्मूला क्या होता है, cutting speed into hundred one thousand upon pi into D. तो हमारा कटिंग स्पीड कितना दिया गया है, तीन इंटू वन थाउजेंड एक हज़ार अपान बाईस बटे सात, बाईस बटे सात पलट देंगे, पाई का मान कितना होता है बाईस बटे सात, इसको पलट देंगे तो हमारा सात कितना आ जाएगा, ऊपर हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा बाईस अपान इंटू डाया कितना दिया गया हमारा हंड्रेड, ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा, बचेगा कितना हमारा, ये हो जाएगा थ्री इंटू सौ इंटू सेवन अपान बाईस बचा हमारे पास, बाईस सौ बचा। अब इसको हम जो है सौ में गुणा कर देंगे, सौ सौ सत्ते सात सौ, सात सौ में तीन का गुणा करेंगे, सात तिरिक इक्कीस सौ, इक्कीस सौ हो जाएगा, इक्कीस सौ डिवाइड बाई बाईस, इसको हम काट देते हैं दो से, दो एक कम दो, बचा कितना, ये हो जाएगा जीरो, डायरेक्ट दो संख्या नहीं उतरेगी, दस पचे पचास, ये कितना हो जाएगा जीरो, ये कितना हो जाएगा ग्यारह, बचा कितना हमारा, बचा दस पचास बटे ग्यारह। अब हम इसको क्या करेंगे, ग्यारह से जो है भाग दे देंगे, ये कितनी बार जाएगा, पहले हमारा तीन संख्या डायरेक्ट नहीं उतरेगी, जीरो जाएगा, फिर कितना हो जाएगा एक सौ पाँच हो जाएगा, एक सौ पाँच ग्यारह नौ निन्यानवे हो जाएगा, बचा कितना हमारा छः बचा, छः, साठ हो गया, ग्यारह पचा पचपन, बचा कितना पाँच बचा, पॉइंट जीरो बार जाएगा, कितना हो गया पचास हो गया, ग्यारह चौक चौवालीस, छः हो गया, ग्यारह चौक चौवालीस, यही कितना जाएगा नाइन पॉइंट पंचानवे पॉइंट फोर समथिंग कुछ जो है हमारा क्या कहते हैं आरपीएम जो है, आरपीएम जो है हमारा हो जाएगा। ये जो है हमारा आरपीएम, इसकी आरपीएम जो है इतना हो जाएगी। अगला बात करते हैं हम जो है नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दूसरा क्वेश्चन है हमारा दस मिलीमीटर डाया दस मिलीमीटर का होल ड्रिल करने के लिए कटिंग स्पीड ज्ञात करनी। इसमें डाया हमारा कितना दिया गया है दस मिलीमीटर दिया गया। इसमें क्या हमारा पूछ रहा है कटिंग स्पीड, कटिंग स्पीड हमारा जो है पूछ रहा है। यदि ड्रिल किए ड्रिल मशीन के स्पिंडल के आरपीएम जो है, आरपीएम हमारा कितना दिया गया है, आरपीएम जो दिया गया है दस पचास, एक हज़ार पचास जो है हमारा आरपीएम दिया गया है। तो कटिंग स्पीड बराबर फार्मूला क्या होता है, कटिंग स्पीड बराबर pi into D into R P M upon one thousand. Pi हमारा कितना, बाई पाई का मान हमारा कितना होता है बाईस बटे सात, ये बाईस बटे सात ये हमारा कितना आ जाएगा, बाईस जो है नीचे पलट जाएगा तो कितना नीचे आ जाएगा। डाया हमारा कितना दिया गया है दस और आरपीएम हमारा कितना दिया गया है इंटू आरपीएम हमारा कितना दिया गया है दस पचास आरपीएम दिया गया है इंटू जो है वन थाउजेंड एक हज़ार। ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा, ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा, बचा कितना हमारा ये दो पंचे दस, दो ग्यारह में बाईस। अब किससे कटेगा, पाँच से काट देते हैं, पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, इक्कीस, बचा कितना हमारा जो है ग्यारह इंटू इक्कीस पाँच सात, सात तिरिक इक्कीस, बचा कितना ग्यारह तिया तैंतीस, तैंतीस जो है मीटर प्रति मिनट, मीटर प्रति मिनट जो है हमारा जो है कटिंग स्पीड हो जाएगी। जो इसके कटिंग स्पीड जो है हमारा होगा यह क्या, क्या कहते हैं तैंतीस मीटर प्रति मिनट जो है हमारा कटिंग स्पीड हो जाएगा। अब हम आगे बात करते हैं ड्रिल ऑपरेशंस की। हम बात करते हैं कि ड्रिल के ऑपरेशंस किस प्रकार से किए जाते हैं। प्रायः निम्नलिखित ड्रिलिंग ऑपरेशन किए जाते हैं। जो ड्रिलिंग ऑपरेशन होते हैं यह निम्नलिखित प्रकार के होते हैं। पॉइंट नंबर पहला हम true holes drilling. True holes drilling क्या होती है, यह जो है एक, यह एक ऑपरेशन है जिसमें ड्रिल के द्वारा सर्कुलर ट्रू होल बनाया जाता है, अर्थात होल जाब के आर पार किया जाता है। ट्रू होल्स का मतलब क्या होता है, ये हमारा मान लीजिए फ्लैट जॉब है, स्क्वायर जॉब, ये जो है ड्रिल इसके आर पार किया जाना है क्या है कहलाता है, यह ट्रू होल कहलाता है। Blind hole drill, blind hole drill की हम बात करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। ब्लाइंड ड्रिल होल, यह एक ऑपरेशन है जिसमें ड्रिल के द्वारा ब्लाइंड सर्कुलर होल बनाया जाता है। ब्लाइंड सर्कुलर, ये फ्लैट जॉब है, ये स्क्वायर पीस है हमारा, इसमें क्या कहते हैं यहाँ तक इतना ड्रिल बनाना ही क्या कहलाता है, ये हमारा जो है ब्लाइंड होल कहलाता है। अर्थात जा होल जाब के आर पार नहीं होता, वह किसी दूरी तक ब्लॉक हो जाता है। यह किसी दूरी तक, यहाँ तक जो है हमारा ये यहाँ तक आया, इसके बाद यह जो है यह हमारा क्या कहलाता है, ब्लाइंड होल कहलाता है। पायलट होल ड्रिल की अगर हम बात करते हैं, पॉइंट नंबर थ्री की बात करते हैं। पायलट ड्रिल होल यह एक ऑपरेशन है जिसमें बड़े साइज का ड्रिल होल करने के लिए करने से पहले एक छोटा ग्राइंडिंग होल बनाया जाता है। अगर मान लीजिए हमें क्या कहते हैं बड़ा ड्रिल होल बना करना है तो पहले हमें क्या करना है, छोटा ड्रिल करना पड़ेगा, जो कि बड़े ड्रिल के साइज का लगभग आधे साइज का होता है। अगर हमें मान लीजिए बड़ा साइज ड्रिल, अगर मान लीजिए डाया हमारा चालीस का ड्रिल करना है तो हमें पहले क्या करते हैं, डाया ट्वेंटी का ड्रिल जो है हमें करना पड़ेगा करना पड़ेगा। एक पायलट होल्स निम्नलिखित कारणों से किए जाते हैं। पॉइंट कुछ दिए गए, अधिक चौड़े चीजल एज के कारण ड्रिल की को सही लोकेट करने के लिए जो है, अगर अधिक चौड़ा रहेगा तो इसमें क्या कहते हैं, ड्रिल को लोकेट करने के लिए हमें छोटे ड्रिल का प्रयोग करना चाहिए। बड़े साइज के ड्रिल को सेंटर बनाने के लिए, अगर बड़ा साइज का ड्रिल हमें करना है तो उसको सेंटर बनाने के लिए जो है हमें छोटे ड्रिल का प्रयोग करना चाहिए। पॉइंट नंबर थ्री की बात करते हैं ग की, जब बड़े साइज के ड्रिल को के फीड को ड्रिल को फीड करने के लिए अधिक प्रेशर की आवश्यकता पड़ती है। अगर हम जब एक, एक पहली बार में ही बड़े साइज का ड्रिल का प्रयोग करेंगे, नहीं चालीस का ड्रिल करेंगे तो हमें जो है अधिक प्रेशर की आवश्यकता पड़ेगी, ऐसे अधिक दाब लगाने की आवश्यकता पड़ेगी। अब हम बात करते हैं ड्रिलिंग मेथड में, method of drilling. Drilling method क्या होता है? ट्रू होल्स ड्रिलिंग करते समय निम्नलिखित संकेतों का जो है ध्यान में रखना चाहिए। पॉइंट वन में हम मशीन वाइस में वर्क पीस को सुदृढ़ता से बांधे, यदि आवश्यकता हो तो लकड़ी के प, की पैरेलल बार पैकिंग का प्रयोग करें। जो मशीन होती है, जो मशीन वाइस होती है, इसमें हमें जो जॉब को जो है अच्छी तरीके से क्लैंप करना पड़ेगा। और क्या कहते हैं, नीचे जो वाइस, ये हमारा मान लीजिए वाइस है, वाइस के नीचे जो है यहाँ ये फिक्स, ये मूवेबल जाए या फिक्स जाए, यहाँ पर जब हम जॉब को क्लैंप करेंगे तो इसमें पैरेलल बार या लकड़ी के गुटके का जो है पैरेलल का जो है हम प्रयोग करेंगे। पॉइंट नंबर टू की बात करते हैं हम, वर्क वर्क टेबल को सुविधाजनक ऊंचाई तक एडजस्ट करें। जो हमारी वर्क टेबल होती है, जो मेज होती है, जो टेबल होती है मशीन की हमारा जो है उसे अपनी ऊंचाई के अनुसार ही फिट करना पड़ चाहिए। पॉइंट नंबर थ्री की बात करते हैं, ड्रिल और ड्रिलिंग पकड़ने के साधन ड्रिल चक को चयन करना चाहिए। हमें जो है ड्रिल में पकड़ने के लिए, जो ड्रिल को पकड़ने के लिए किसका प्रयोग करना चाहिए, ड्रिल चक का प्रयोग करना चाहिए। पॉइंट नंबर फोर की बात करते हैं, ड्रिल चक को मशीन के स्पिंडल में अच्छी तरह से माउंट किया जाना। जो ड्रिल ड्रिल चक होता है उसे जो है स्पिंडल में हमें अच्छी तरीके से क्लैम्प करना चाहिए। पॉइंट नंबर फाइव की बात करते हैं, ड्रिल चक में ड्रिल को अच्छी तरीके से पकड़ना। जो ड्रिल चक होता है हमारा, उसमें ड्रिल को जो है हम अच्छी तरीके से टाइट करना चाहिए, नहीं तो हमारा ड्रिल जो है स्लिप करेगा और टूट भी जाएगा। पॉइंट नंबर हम पॉइंट नंबर सिक्स की बात करते हैं, जिसमें मशीन को स्टार्ट करें और चेक कर लें कि ड्रिल सेंटर में घूम रहा है कि नहीं। हमें चेक करना पड़ेगा, मशीन को स्टार्ट करने से पहले हमें चेक कर लेना चाहिए कि ड्रिल जो है हमारा सही एकदम सेंटर में घूम रहा है कि नहीं। पॉइंट नंबर सेवन की बात करते हैं, मशीन को रोकें और स्पेंडल की ऊंचाई को एडजस्ट करें। मशीन को पहले हमें रोकना चाहिए, उसमें स्पेंडल की ऊंचाई को जो हमें क्या करना चाहिए, एडजस्ट करना चाहिए, जिससे वर्क पीस में ड्रिलिंग ड्रिलिंग करने के लिए फीड की कम से कम चाल दी जा सकती है। हमें क्या कहते हैं, फीड कम देनी पड़ेगी। पॉइंट नंबर एट की बात करते हैं, सही स्पीड का चयन करें। हमें जो ड्रिल ड्रिल साइज होगा, जो ड्रिल हमें ड्रिल के अनुसार ही जो हमारे स्पीड को चयन करना चाहिए। पॉइंट नंबर नाइन की बात करते हैं, मशीन को स्टार्ट करें और वर्क पीस के नज़दीक ड्रिल को नीचे लाएं। मशीन को जब हम स्टार्ट कर देंगे तो हमारा जो टेबल होता है, वर्क पीस होता है, उसके नीचे जो है हमारे लाना चाहिए। पॉइंट नंबर टेन की बात करते हैं, धातु में ड्रिल के पॉइंट में पेनेट्रल होने तक ड्रिल को धीरे धीरे वर्क पीस पर फीड दें। धीरे धीरे हमें क्या करना चाहिए, ड्रिल को वर्क पीस पर जो है ड्रिल को फीड देना चाहिए। पॉइंट नंबर ग्यारह की बात करते हैं, यह देख लें कि चेक करें कि स्पॉट सेंटर में बना है कि नहीं। हमें चेक कर लेना चाहिए कि हमारा जो है सेंटर में है या नहीं। पॉइंट नंबर बारह की बात करते हैं, सही फीड के साथ ड्रिल होल बनाएं और जब ड्रिल पूर्ण होने वाला है तो फीड को रोक दें। जब हमारा ड्रिल जो है पूर्ण होने वाला रहेगा, जब हमारा आर पार ड्रिल होने वाला रहेगा तो हमें क्या कहते हैं, ड्रिल को फीड को रोक देना चाहिए। पॉइंट नंबर थर्टीन की बात करते हैं, जहां पर आवश्यकता हो सही कूलेंट का प्रयोग करना चाहिए। हमें जो है उचित कूलेंट के किस मेटल के लिए किस कूलेंट का प्रयोग करना चाहिए, हमें जो है उचित कूलेंट का प्रयोग करना चाहिए। पॉइंट नंबर फोर्टीन की बात करते हैं, ड्रिल और वर्क पीस को निकालते निकालें और मशीन को ब्रश से साफ करें। जब ड्रिल को हमें वर्क पीस में से ड्रिल मशीन से जो हम वर्क पीस को जॉब को जो हम निकालेंगे तो उसमें जो तो क्या करते हैं, हमें हमें ब्रश से जो है मशीन को साफ कर देना चाहिए। ड्रिलिंग के लिए कूलेंट, ड्रिल ड्रिलिंग करते समय हमें कौन कौन से कूलेंट का प्रयोग करना चाहिए। धातु हाई कार्बन स्टील के लिए जो हमें लार्ड ऑयल या सेल्यूबल ऑयल कूलेंट का प्रयोग करना चाहिए। और क्या कहते हैं, माइल्ड स्टील माइल्ड स्टील या राट आयरन के लिए हमें जो है माइल्ड स्टील या राट आयरन के लिए हमें जो है लार्ड ऑयल या सेल्यूबल ऑयल का प्रयोग करना चाहिए। कास्ट आयरन के लिए हमें जो है सूखी हवा का प्रयोग करना चाहिए। ब्रास या ब्रॉन्ज के लिए हमें जो सूखी हवा का प्रयोग करना चाहिए। एल्यूमिनियम या कॉपर के लिए हमें जो है मिट्टी के तेल का प्रयोग करना चाहिए। ये हमारे जो है ड्रिलिंग में जो प्रयोग होने वाले कूलेंट्स हैं उस पर हमने डिस्कशन कर ली। अब हम बात करते हैं सावधानियाँ। ड्रिलिंग करते समय जो हमें किस किस पॉइंट का ध्यान में रखना चाहिए कि सावधाना सावधानियाँ बरतनी चाहिए। पॉइंट नंबर वन की बात करते हैं, वर्क पीस को मशीन वॉइस में या मशीन टेबल पर अच्छी तरीके से पकड़ना चाहिए। जो है वर्क पीस को जो है ड्रिलिंग करते समय जो है हमें मशीन को जो है वर्क पीस को जो है वॉइस में अच्छी तरीके से क्लैंप करना चाहिए। टेबल को भी वॉइस में जो टेबल पर जो वॉइस को क्लैंप करना चाहिए अच्छी तरीके से। पॉइंट नंबर टू की बात करें, ड्रिल को ड्रिल चक में अच्छी तरीके से पकड़ना चाहिए। जो ड्रिल चक होता है उसमें जो है ड्रिल को हमें जो है अच्छी तरीके से पकड़ना चाहिए। पॉइंट नंबर थ्री की बात करते हैं, बड़े साइज की ड्रिलिंग करने से पहले पायलट होल ड्रिल को ड्रिल करें। पायलट जो है हमें बड़े साइज का ड्रिल करना है तो हमें जो है पायलट होल एक बनाना पड़ेगा, उसके बाद ही हमें जो है ड्रिल का प्रयोग करना चाहिए। पॉइंट नंबर फोर की बात करते हैं, यदि आवश्यक हो तो सही कूलेंट का प्रयोग करना चाहिए। हमें जो किस मेटल के लिए कौन सा कूलेंट प्रयोग करना चाहिए वो हमने आपको बता दिया, उसी प्रकार के कूलेंट का प्रयोग करना चाहिए। पॉइंट नंबर फाइव की बात करते हैं, अधिक फीट के साथ ड्रिल न करें। अधिक फीट के साथ हमें ड्रिल नहीं करना चाहिए। पॉइंट सिक्स की बात करते हैं, हाथ या कॉटन वेस्ट से चिप्स को साफ न करें। चिप्स को साफ न करें। चिप्स साफ करने के लिए क्लीनिंग ब्रश का प्रयोग करें। जो है हाथ से या कॉटन वेस्ट से अगर हम चिप्स को साफ करेंगे तो हमारा जो है हाथ में चोट लगने की संभावना भी रहेगी। हमें जो है क्लीनिंग ब्रश से जो है हमें ब्रश से जो है चिप्स को साफ करना चाहिए। अगर video अच्छी लगी तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।